दोस्तों, आज आप सुनेंगे sherlock holmes सीरीज की अगली कहानी the naval treaty Hindi में। जब मैं एक छात्र हुआ करता था, तब पर्सी फेल्प्स नाम के एक लड़के के साथ मेरी गहरी दोस्ती हो गई। वैसे तो वो मेरी ही उम्र का था, लेकिन मुझसे दो क्लास आगे था। वो इतना मेधावी था कि विद्यालय की ओर से दिया जाने वाला हर पुरस्कार उसे ही मिलता था। उसने इतनी कड़ी मेहनत की कि आखिर में उसे छात्रवृत्ति भी प्राप्त हुई, जिसके बल पर उसे कैम्ब्रिज में अपना भविष्य बनाने का मौका मिल गया। वो हम लोगों के साथ इतनी अच्छी तरह से जुड़ा हुआ था कि हम बचपन में ही ये जान गए थे कि महान कंजर्वेटिव राजनेता लॉर्ड होल्डहर्स्ट उसके मामा हैं। उसके ऐसे संबंधों के कारण स्कूल में भी उसे काफी प्रोत्साहन मिलता था। इसके विपरीत हम लोगों को उसे खेल के मैदान में सताने में बड़ा मजा आता था। लेकिन स्कूल के बाद की जिंदगी में काफी कुछ बदल गया था। मैंने उड़ती उड़ती खबरें सुनी थी कि उसने अपनी योग्यता और प्रभाव के कारण विदेश कार्यालय में काफी ऊंचा पद प्राप्त कर लिया था। उसके बाद धीरे धीरे उसका ख्याल मेरे दिमाग से निकल गया और फिर एक दिन मुझे उसकी तरफ से एक पत्र मिला। उसमें लिखा था, ब्रायर ब्रे वोकिंग, मेरे प्यारे दोस्त वॉटसन, मुझे इस बात में कोई संदेह नहीं कि तुम्हें अपना पुराना सहपाठी टैडपोल फेल्प्स याद ही होगा, जो उस समय पांचवीं क्लास में था जब तुम तीसरी क्लास में थे। तब तो ये भी संभव है कि तुमने इस बारे में भी सुना होगा कि मुझे अपने मामा के प्रभाव के कारण विदेश कार्यालय में एक अच्छा पद प्राप्त हो गया था। मेरे इस पद के कारण लोग मुझे काफी विश्वसनीय और आदरणीय मानने लगे थे, लेकिन तभी मेरा दुर्भाग्य बनकर अचानक आई एक मुसीबत ने मेरा भविष्य पूरी तरह बर्बाद कर दिया। उस घटना के विस्तार में जाने का कोई फायदा नहीं है, लेकिन अगर तुम मेरा अनुरोध स्वीकार कर सको तो मैं तुम्हें सारी बात खुलकर बता सकता हूँ। मैं अभी अभी दिमागी बुखार की नौ हफ्ते पुरानी बीमारी से ठीक होकर उठा हूँ, लेकिन अभी भी मुझे बहुत कमजोरी है। क्या तुम कृपया अपने मित्र sherlock holmes को लेकर मुझसे मिलने आ सकते हो? मैं इस मामले में उनकी राय जानना चाहूंगा। हालांकि अधिकारियों ने मुझे बताया है कि इस मामले में ज्यादा कुछ नहीं किया जा सकता है, लेकिन प्लीज तुम उन्हें मेरे पास जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करो। जिस भयानक स्थिति में मैं इस समय हूँ, उसमें मुझे एक एक मिनट एक एक युग के समान दिखाई देता है। अगर वे तुमसे पूछें कि मैंने उनसे पहले सलाह क्यों नहीं ली, तो उनसे कहना कि ऐसा नहीं है कि मैं उनकी प्रतिभा की कद्र नहीं करता हूँ, बल्कि ये देरी इसलिए हुई है क्योंकि बीमारी के कारण मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था। हालांकि अब मेरी तबीयत ठीक है, लेकिन दोबारा बीमार होने के डर के कारण मैं उसके बारे में ज्यादा नहीं सोचता। मैं अभी भी इतना कमजोर हूँ कि ये पत्र खुद नहीं लिखकर किसी और से बोलकर लिखवा रहा हूँ। प्लीज उन्हें लाने की कोशिश जरूर करना। तुम्हारा पुराना दोस्त पर्सी फेल्प्स।
इस पत्र को पढ़ने के बाद मैं इतना अधिक द्रवित हो गया कि मैंने ठान लिया कि मामला चाहे जितना भी मुश्किल क्यों ना हो, मैं खुद इस पर कोशिश करूँगा। लेकिन हकीकत यह है कि होम्स अपने काम से इतना प्यार करता था कि वो अपने क्लाइंट को जैसी भी मदद की ज़रूरत होती थी, हमेशा वैसा ही करने को तैयार रहता था। मेरी पत्नी इस बात से सहमत थी कि एक पल भी गंवाए बिना मामले को उसके सामने रख दिया जाना चाहिए। इसलिए नाश्ता करने के एक घंटे के अंदर ही मैं फिर से पुराने बेकर स्ट्रीट वाले घर पहुँच गया। अब तक ये तो आप समझ ही गए होंगे कि इन दिनों मैं अपनी पत्नी के साथ दूसरे घर में रह रहा था। होम्स अपना ड्रेसिंग गाउन पहने अपने कमरे की किनारे वाली मेज पर बैठा कोई रासायनिक जाँच कर रहा था। बंसन बर्नर की नीली आँच पर शीशे के एक बर्तन में पानी उबल रहा था और एक पाइप के रास्ते उसकी बूंदें दो लीटर के बर्तन में गिर रही थीं। मेरे अंदर दाखिल होने पर भी जब उसने अपनी गर्दन मेरी ओर नहीं घुमाई तो मैं समझ गया कि उसकी जाँच काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं उसे टोके बिना एक कुर्सी पर बैठकर इंतज़ार करने लगा। वो अपनी कांच की परखनली को कभी इस बर्तन में डालता तो कभी दूसरे बर्तन से कुछ बूंदें निकालकर किसी केमिकल में डाल देता। अपने दाएँ हाथ में उसने लिटमस का एक टुकड़ा पकड़ा हुआ था। कुछ देर बाद उसने कहा, तुम मुसीबत के समय आए हो, वॉटसन। अगर ये कागज़ नीला ही रहता है तो सब ठीक है, लेकिन अगर ये लाल हो जाता है तो समझो किसी आदमी का जीवन खतरे में है। फिर उसने उस कागज़ को परखनली में डुबाया तो वो तुरंत एक गंदे लाल रंग में चमक उठा। हम्म जैसा मैंने सोचा था वैसा ही हुआ। मैं तुम्हारे पास जल्दी ही आऊँगा, वॉटसन। फारसी पाउच में तंबाकू रखा है। इतना कहकर वो मेज पर बैठ गया और एक के बाद एक कई तार लिखकर उसने अपने नौकर को थमा दिए। फिर वो अपने घुटने मोड़कर आराम से मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। ये सार्वजनिक स्थान पर हत्या का मामला है, वॉटसन। मेरे अनुमान से तुम्हारे पास कोई अच्छी बात है। तुम अपराधी मामलों के काफ़ी घाघ हो। ये क्या है? मैंने वो कागज़ उसके हाथ में थमा दिया, जिसे उसने बड़े ही ध्यान से पढ़ा। फिर कागज़ मुझे वापस देते हुए कहा, इससे तो कुछ खास पता नहीं चलता, लेकिन ये लिखावट काफ़ी दिलचस्प है। साफ़ दिख रहा है कि ये किसी औरत की लिखावट है। मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, नहीं, ये लिखावट किसी पुरुष की है। अरे बिल्कुल नहीं, वॉटसन, ये एक औरत की ही लिखावट है और वो भी बड़े ही दुर्लभ चरित्र वाली औरत की। कोई जाँच शुरू करने से पहले तुम्हें अपने क्लाइंट के बारे में कुछ जानकारी अवश्य होनी चाहिए। इस पत्र को देखने से यही मालूम होता है कि चाहे अच्छा हो या बुरा, हमारा मुवक्किल किसी विशेष स्वभाव वाले व्यक्ति के काफ़ी संपर्क में है।
इस केस में मेरी दिलचस्पी पहले से ही जाग उठी है। यदि तुम तैयार हो तो हम तत्काल वोकिंग के लिए रवाना हो जाएँगे और तुम्हारे दोस्त के पास जाकर उसकी मदद करने की पूरी कोशिश करेंगे। सौभाग्य से हम वाटरलू में पहली गाड़ी पकड़ने में कामयाब रहे और एक घंटे के अंदर ही हम वोकिंग पहुँच गए। जब हम पर्सी के घर पहुँचे तो अपना कार्ड अंदर भेजने के कुछ ही मिनटों बाद हमें अंदर बुला लिया गया। वहाँ एक सजे हुए कमरे में एक नौजवान ने बड़ी ही गर्मजोशी से हमारा स्वागत किया। उसकी उम्र चालीस साल के करीब होगी, लेकिन अपने गुलाबी गालों और सुंदर आँखों के कारण वो एक नटखट और छरहरा युवक लगता था। उसने हाथ मिलाते हुए हमसे कहा, आपके आने से मैं बहुत खुश हूँ। पर्सी आपके बारे में सुबह से ही पूछ रहा था। बेचारा लड़का सूख कर कांटा हो गया है। उसके माता पिता ने मुझे आपसे मिलने के लिए कहा है, क्योंकि इस विषय का उल्लेख करने से ही वो बहुत दुखी हो जाता है। हमारे पास केस से संबंधित अभी कोई विवरण नहीं है, होम्स ने कहा। मुझे लगता है कि आप खुद इस परिवार के सदस्य नहीं हैं। उस आदमी ने हैरानी से होम्स को देखा और फिर हंसने लगा। एक पल के लिए तो मुझे लगा कि आपने सचमुच बड़ी अकल वाला काम किया है, लेकिन ज़रूर आप ये बात मेरे लॉकेट पर लिखे जे एच अक्षरों को देखकर कह रहे हैं। मेरा नाम जोसेफ हैरिसन है और पर्सी मेरी बहन एनी से शादी करने वाला है, जिससे हम आखिरकार रिश्तेदार बन जाएँगे। मेरी बहन आपको उसके कमरे में ही मिलेगी, क्योंकि मेरी बहन ने पिछले दो महीनों से उसकी बहुत सेवा की है। मैं जानता हूँ कि पर्सी आपसे मिलने के लिए बेचैन है, इसलिए हमारे लिए यही बेहतर होगा कि हम जल्दी से जल्दी उसके पास चलें। जिस कमरे में हमें ले जाया गया वो भी उसी मंजिल पर था जिस पर मेहमानों का कमरा बना हुआ था। वो कमरा आधा बैठक के रूप में और आधा सोने के कमरे के रूप में बना था। कमरे के हर कोने और गलियारे को खूबसूरत फूलों से अच्छी तरह से सजाया गया था। एक बेहद बीमार और कमज़ोर दिखाई दे रहा नौजवान खिड़की के पास सोफे पर बैठा था। उसके पास बैठी युवती हमारे वहाँ पहुँचने पर खड़ी हो गई। उसने पूछा, क्या मैं जाऊँ पर्सी? युवक ने लड़की को रोकने के लिए उसका हाथ पकड़ लिया। फिर उसने बड़े ही प्रेम से पूछा, कैसे हो वॉटसन? तुम्हारी मूंछों के कारण शायद मैं तुम्हें पहचान नहीं पाता। शायद तुम्हारी भी हालत मेरे ही जैसी है। तुम भी मुझे पहचान नहीं पाए, है ना? और ये शायद तुम्हारे दोस्त sherlock holmes हैं। मैंने उसे कुछ शब्दों में होम्स का परिचय दिया और फिर हम सब बैठ गए। हैरिसन हमें छोड़कर जा चुका था, जबकि उसकी बहन अभी भी रोगी का हाथ पकड़े खड़ी थी। वो एक बहुत ही खूबसूरत लड़की थी जिसका कद थोड़ा छोटा था, लेकिन उसका जैतून जैसा रंग और काले बाल उसे बेहद खूबसूरत बना रहे थे। इसके विपरीत उसके मंगेतर का चेहरा बहुत ही कमज़ोर और उदास था।
उसने सोफे से उठते हुए कहा, मैं आपका समय नष्ट नहीं करूँगा। बिना किसी भूमिका के मैं सीधा मुद्दे पर आता हूँ। मैं बहुत ही खुशहाल और सफल व्यक्ति था, मिस्टर होम्स। मेरी शादी की पूर्व संध्या पर मेरे ऊपर मुसीबतों का ऐसा पहाड़ टूटा कि सब कुछ तहस नहस हो गया। जैसा कि वॉटसन ने आपको बताया ही होगा, मैं विदेश कार्यालय में था और अपने मामा लॉर्ड होल्डहर्स्ट के प्रभाव के कारण बड़ी ही तेज़ी से ऊँचे पद तक पहुँच गया था। जब मेरे मामा विदेश मंत्री बने तो उन्होंने मुझे बहुत बड़े बड़े दायित्व सौंपे और मैंने उन्हें सफलतापूर्वक पूरा भी किया। इसी कारण मेरी योग्यता और युक्तियों पर उनका भरोसा बहुत ज़्यादा बढ़ गया। करीब दस हफ़्ते पहले, निश्चित तौर पर कहूँ तो तेईस मई को उन्होंने मुझे अपने निजी कमरे में बुलाया और मेरे अच्छे कामों की सराहना करते हुए कहा कि उनके पास मेरे लिए एक बहुत ही ज़िम्मेदारी वाला काम है। उन्होंने अपनी अलमारी से कागज़ का एक गोल बंडल निकाला और कहा, ये इंग्लैंड और इटली के बीच हुई गुप्त संधि के मूल दस्तावेज़ हैं, जिसके बारे में मैं बड़े ही दुख के साथ कहना चाहता हूँ कि अखबारों में पहले ही काफ़ी अफवाह फैल चुकी है। ये दस्तावेज़ बहुत ज़्यादा महत्व के हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखना कि भविष्य में फिर से कोई गलती ना हो। इनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए रूसी और फ्रांसीसी दूतावास मोटी रकम खर्च कर सकते हैं। अगर इनकी एक कॉपी न बनानी होती तो ये दस्तावेज़ मेरी अलमारी से बाहर आते ही नहीं। क्या तुम्हारे ऑफ़िस में कोई डेस्क है? जी हाँ है, मैंने कहा। तो फिर ठीक है, इस ट्रीटी को अपने साथ लेकर जाओ और वहाँ बंद करके रख दो। जब ऑफ़िस के सब लोग चले जाएँ, तब भी तुम वहाँ पर मौजूद रहना, ताकि अपनी फुर्सत के हिसाब से तुम इसकी कॉपी बना सको। जब तुम्हारा काम हो जाए तो तुम ओरिजिनल फ़ाइल और उसकी कॉपी दोनों को अपनी अलमारी में बंद करके ताला लगा देना और कल सुबह मुझे सौंप देना। मैंने उनसे कागजात ले लिए और एक मिनट, मिस्टर पर्सी, होम्स ने उसकी बात काटते हुए कहा। क्या इस सारी बातचीत के दौरान आप लोग अकेले थे? जी हाँ, पूरी तरह से। एक बहुत बड़े कमरे में? जी हाँ, वो कमरा तीस फीट से भी बड़ा है। आप लोग उसके बीच में थे? जी हाँ। और धीमी आवाज़ में बोल रहे थे या तेज आवाज़ में? जी, मेरे मामा जी की आवाज़ हमेशा धीमी ही रहती है और मैं तो एक शब्द भी बोला ही नहीं था। ठीक है, अपनी बात जारी रखिए, होम्स ने कहा। पर्सी ने फिर से बताना शुरू किया।
मैंने अपने मामा के कहे अनुसार वैसा ही किया और तब तक इंतजार किया जब तक कि आखिरी क्लर्क भी ऑफिस से चला नहीं गया। उनमें से एक क्लर्क का कुछ काम बाकी रह गया था जिसका नाम था चार्ल्स गोरोट। वो उसे पूरा करने के लिए मेरे कमरे में मौजूद था। उसे काम पूरा करने का निर्देश देकर मैं खाना खाने चला गया। जब मैं वापस आया तब तक वो जा चुका था। मैं अपना काम पूरा करने के लिए काफी उतावला था, क्योंकि मैं जानता था कि जोसेफ हैरिसन, जिसे आपने अभी यहाँ देखा था, वो शहर में ही था और 11 बजे की ट्रेन से वोकिंग आने वाला था। मैं भी जहाँ तक हो सके वही गाड़ी पकड़ना चाहता था। जब मैंने उस ट्रीटी को देखा तो फौरन समझ गया कि वो कितनी महत्वपूर्ण थी। मामा जी ने उसके विषय में बढ़ा चढ़ाकर बिल्कुल नहीं कहा था। उसके विवरणों के विस्तार में न जाकर मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि उसमें तिहरे गठबंधन को लेकर ग्रेट ब्रिटेन की स्थिति को स्पष्ट किया गया था और उसमें उस पॉलिसी का भी विवरण था जिस पर फ्रांसीसी बेड़े के भूमध्य सागर में इटली की तरफ चढ़ाई करने की स्थिति में इस देश को अमल करना था। उसमें लिखी गई हर बात पूरी तरह से नेवी से संबंधित थी। संधि के दस्तावेज के अंत में दोनों देशों के उच्च पदों के अधिकारियों के हस्ताक्षर थे। मैंने उसे एक नज़र देखा और फिर उसकी कॉपी बनाने के काम में जुट गया। वो फ्रांसीसी भाषा में लिखा हुआ एक बहुत ही विस्तृत दस्तावेज था। उसमें 26 अलग-अलग अध्याय थे। मैं अपनी पूरी शक्ति लगाकर भी रात नौ बजे तक सिर्फ नौ अध्याय ही कॉपी कर पाया था। उसे देखने के बाद मेरा ट्रेन पकड़ने का इरादा मुझे अपनी आशाओं के विपरीत लगा। रात का खाना खा लेने के बाद पूरे दिन की थकान और खाने के असर से मेरी आंखें मुंदने लगी। मुझे लगा कि एक कप कॉफ़ी पीने से मेरा दिमाग थोड़ा खुल जाएगा। हमारे ऑफिस की सीढ़ियों के नीचे बनी एक छोटी सी कोठरी में एक चौकीदार सारी रात रहता था। देर रात तक काम करने वाले कर्मचारियों के लिए वो अपने स्पिरिट लैंप पर कॉफ़ी बनाया करता था, इसलिए मैंने उसे बुलाने के लिए घंटी बजाई। लेकिन मैं ये देखकर दंग रह गया कि मेरे बुलाने पर वो चौकीदार नहीं बल्कि रूखे चेहरे वाली एक बूढ़ी और लंबी औरत एप्रन पहने वहां आई। उसने बताया कि वो चौकीदार की पत्नी है और नौकरानी का काम करती है। मैंने उसे कॉफ़ी लाने का आदेश दिया। तब तक मैंने दो अध्याय और लिख लिए थे और मुझे पहले से भी ज्यादा नींद आने लगी थी। मैंने अपने पैरों को सीधा करने के लिए कमरे में आगे पीछे चक्कर लगाना शुरू कर दिया। अब तक मेरी कॉफ़ी आई नहीं थी। मैं हैरान था कि आखिर इस देरी का क्या कारण हो सकता है। पता लगाने के लिए मैं दरवाज़ा खोलकर नीचे चला गया। वहां एक सीधा रास्ता था जहां रोशनी काफी कम थी। वो रास्ता उस कमरे में जाता था जिसमें मैं काम कर रहा था।
और उससे बाहर निकलने का वही एकमात्र रास्ता था। वो सीढ़ियों के अंत में चौकीदार की कोठरी पर जाकर खत्म होता था। सीढ़ियों के बीच में थोड़ी दूर पर नीचे उतरने की जगह बनी हुई थी, जहाँ से चार्ल्स स्ट्रीट की तरफ़ जाने वाला एक साइड का दरवाज़ा था। इसका इस्तेमाल नौकरों और क्लर्कों द्वारा किया जाता था। मैं सीढ़ियों से नीचे उतरकर मुख्य हॉल में गया, जहाँ मैंने देखा कि चौकीदार अपनी कोठरी में गहरी नींद सो रहा था। स्पिरिट लैंप पर केतली में पानी खौल रहा था। मैंने केतली उतारकर लैंप को बुझा दिया, क्योंकि खौलते पानी की बूंदें फर्श पर फैल रही थीं। फिर मैंने गहरी नींद में सोए चौकीदार को हिलाकर जगाने की कोशिश की। तभी उसके सिर के ऊपर लगी घंटी अचानक बज उठी और वो हड़बड़ाते हुए उठकर बैठ गया। मुझे हैरानी से देखते हुए उसने कहा, आप मिस्टर फेल्प्स, सर? मैं ये देखने के लिए आया हूँ कि क्या मेरी कॉफ़ी बन गई है, मैंने कहा। मैं केतली में पानी उबाल रहा था, लेकिन तभी मुझे नींद आ गई, सर। इतना कहकर उसने ऊपर घंटी की तरफ़ देखा, जो अभी तक हिल रही थी। उसे देखकर वो और भी हैरान हो गया और उसके चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आईं। उसने प्रश्न किया, यदि आप यहाँ थे, सर तो फिर घंटी किसने बजाई? घंटी? कौन सी घंटी है ये? मैंने पूछा। ये उसी कमरे की घंटी है, सर, जिसमें आप काम कर रहे थे। उसकी बात सुनते ही मेरा दिल बैठ गया। मेरे कमरे में भला कौन हो सकता था? उसमें तो मेज पर वो कीमती संधि रखी थी। मैं आपको बता नहीं सकता, मिस्टर होम्स, कि मैं कैसे पागलों की तरह भागता हुआ ऊपर गया। कमरे में कोई नहीं था। सब कुछ वैसा ही था जैसा मैं छोड़कर गया था। सिवाय इसके कि जो कागज़ मुझे इतने ध्यान से संभाल कर रखने के लिए दिए गए थे, उन्हें कोई मेरी मेज से उठाकर ले गया था। कॉपी वहीं पर थी, लेकिन मूल प्रति गायब थी। होम्स अपने हाथों को बुरी तरह से रगड़ने लगा और बोला, फिर आपने क्या किया? मैंने फ़ौरन अंदाज़ा लगा लिया कि चोर ज़रूर बगल वाले दरवाजे की सीढ़ियों से ऊपर आया होगा। वास्तव में अगर वो दूसरे रास्ते से आया होता तो मुझे ज़रूर मिला होता। ऐसा भी तो हो सकता था कि वो सारा दिन कमरे या गलियारे में छिपकर बैठा रहा हो। तुमने खुद अभी अभी बताया था कि गलियारे में रोशनी कम थी, होम्स ने कहा। जी नहीं, ऐसा होना असंभव है। ना तो उस कमरे में और ना ही गलियारे में एक चूहा भी खुद को छिपा सकता है। वहाँ छिपने के लिए कोई जगह है ही नहीं। ठीक है, आगे बताइए, होम्स ने कहा। चौकीदार मेरे रंग उड़े चेहरे को देखकर समझ गया कि कुछ अनिष्ट घट गया है। वो मेरे पीछे पीछे ऊपर आया। फिर हम दोनों सीढ़ियाँ उतरकर चार्ल्स स्ट्रीट की तरफ़ खुलने वाले रास्ते से बाहर आ गए। नीचे वाला दरवाज़ा तो बंद था, लेकिन उसमें ताला नहीं लगा था। मुझे अच्छी तरह याद है कि जिस समय हम ये भागदौड़ कर रहे थे, उस समय पास के घंटाघर से तीन बार आवाज़ें आई थीं। उस समय पौने दस बजे थे।
होम्स ने इस बात को नोट करते हुए कहा यह भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। पर्सी ने आगे कहा, रात बहुत अंधेरी थी और हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी। चार्ल्स स्ट्रीट पूरी तरह से खाली थी, लेकिन व्हाइट हॉल के पास काफ़ी ट्रैफ़िक था। हम फुटपाथ पर चले जा रहे थे। काफ़ी दूर तक जाने के बाद हमें पुलिस का एक सिपाही खड़ा मिला। मैंने हाफते हुए उससे कहा, सर, चोरी हुई है। विदेश कार्यालय से एक बहुत ही कीमती दस्तावेज़ चुरा लिया गया है। क्या हाल ही में इधर से कोई गुजरा है? पुलिस वाले ने बताया कि वो यहाँ पंद्रह मिनट से खड़ा था और इस दौरान सिर्फ़ एक लंबी और बूढ़ी औरत उधर से गई है। उसने कढ़ाई वाली शॉल ओढ़ी हुई थी। तब चौकीदार ने कहा, अरे, वो तो मेरी पत्नी थी। कोई और नहीं आया इधर से? नहीं, कोई नहीं, पुलिस वाले ने कहा। ओह तो इसका मतलब है कि चोर दूसरे रास्ते से गया होगा, चौकीदार ने मेरी बाह पकड़कर मुझे खींचते हुए कहा। लेकिन मैं इस बात से संतुष्ट नहीं था। मैंने पुलिस वाले से पूछा, वो औरत किस रास्ते से गई है? ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने उसे यहाँ से जाते हुए ज़रूर देखा था। लेकिन मेरे पास उससे पूछताछ करने का कोई कारण थोड़े ही था, वो काफ़ी जल्दी में थी। ये कितनी देर पहले की बात है? मैंने पूछा। उसे गए अभी कुछ ही मिनट हुए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट हुए होंगे, पुलिस वाले ने बताया। अब तक चौकीदार थोड़ा झुंझला गया था। उसने कहा, आप यहाँ सिर्फ़ अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, सर। हमारे लिए एक एक पल कीमती है। आप मेरा यकीन मानिए, मेरी बूढ़ी पत्नी का आपके कागजों से कोई लेना देना नहीं है। आइए, गली के दूसरे किनारे तक चलते हैं। अगर आप जाना नहीं चाहते तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं तो ज़रूर जाऊँगा। इतना कहकर वो दूसरी दिशा में दौड़ पड़ा। मैं भी तुरंत उसके पीछे चल पड़ा और आगे जाकर मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। कहाँ रहते हो तुम? मैंने उससे पूछा। सोलह ईवी लेन ब्रिक्सटन में। आप किसी गलत दिशा में मत भटकिए, मिस्टर फेल्प्स। आइए, गली के दूसरे कोने तक चलते हैं। क्या पता हमें वहाँ कोई जानकारी मिल जाए। चौकीदार की राय मानने में कोई हर्ज नहीं था। सिपाही के साथ हम दोनों फ़ौरन उधर चल पड़े। हमें सड़क पर भारी भीड़ और बारिश में सिर छिपाने की जगह तलाशते और इधर उधर भागते लोगों के अलावा और कुछ नज़र नहीं आया। वहाँ ऐसा कोई भी नहीं था जो हमें बताता कि उस जगह से कौन गुजरा है। उसके बाद हम ऑफ़िस में वापस आ गए और सीढ़ियों और गलियारे में खोजने लगे, लेकिन हमारे हाथ कुछ भी नहीं लगा। कमरे में जाने वाले गलियारे में क्रीम रंग का लिनोलियम बिछा था, जिस पर कोई भी धब्बा बड़ी ही आसानी से दिखाई दे सकता था। हमने उसकी बारीकी से जाँच की, लेकिन हमें कोई पांवों के निशान नहीं मिले। क्या पूरी शाम बारिश होती रही थी? होम्स ने पूछा। जी हाँ, करीब सात बजे से बारिश हो रही थी।
तो ये भला कैसे हो सकता है कि नौ बजे एक औरत कमरे में आई और उसके कीचड़ लगे जूतों के एक भी निशान नहीं मिले? आपकी बात काफ़ी विचारणीय है, मिस्टर होम्स। ये बात मेरे दिमाग में भी आई थी। लेकिन सफ़ाई पसंद औरतों की आदत होती है कि वो चौकीदार के कमरे में अपने जूते उतार देती हैं और चप्पलें पहन लेती हैं। अच्छा फिर आपने क्या किया? होम्स ने पूछा। हमने कमरे को भी अच्छी तरह से चेक किया। उसमें किसी गुप्त दरवाजे की कोई संभावना नहीं है और उसकी खिड़कियाँ तो ज़मीन से तीस फीट ऊपर हैं। दोनों खिड़कियाँ अंदर से बंद थीं। कालीन के नीचे कोई दरवाज़ा होने की भी संभावना नहीं थी और छत में भी साधारण किस्म की सफेदी हुई थी। मैं इस बात पर अपनी ज़िंदगी तक दांव पर लगा सकता हूँ कि जिसने भी मेरे कागजात चुराए, वो सिर्फ़ दरवाजे से ही कमरे में आ सकता था। और फायरप्लेस के बारे में आपकी क्या राय है? होम्स ने पूछा। उसका उपयोग नहीं किया जाता। हमारे पास एक स्टोव है। घंटी की रस्सी मेरे डेस्क के दाहिनी ओर एक तार से बंधी है। जिसने भी घंटी बजाई होगी, उसे उसके लिए मेरी मेज के पास ज़रूर आना पड़ा होगा। लेकिन कोई अपराधी भला घंटी क्यों बजाएगा? ये एक बहुत ही जटिल बात है। होम्स ने कुछ सोचते हुए अगला सवाल किया। इस सब के बाद आपका अगला कदम क्या था? आपने ये जानने के लिए कमरे को चेक किया होगा कि चोर कहीं कोई सुराग, जैसे सिगार के टुकड़े, दस्ताने या बालों के पिन जैसी कोई मामूली चीज़ तो गिरा नहीं गया था। वहाँ हमें इस तरह की कोई चीज़ नहीं मिली थी, मिस्टर होम्स। कोई गंध भी नहीं? उसके बारे में तो मैंने विचार नहीं किया। इस तरह की जाँच में तंबाकू की गंध बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। देखिए मिस्टर होम्स, मैं खुद कभी भी सिगरेट नहीं पीता, इसलिए मुझे लगता है कि अगर कमरे में तंबाकू की गंध होती तो मेरा ध्यान उस पर ज़रूर जाता। वहाँ पर इस तरह का कोई सुराग नहीं था। सिर्फ़ एक ये तथ्य था कि चौकीदार की पत्नी टैंगी उस जगह से बड़ी ही जल्दबाजी में निकली थी। सिपाही और मेरी दोनों की यही राय थी कि वो कागज़ शायद उसी के पास थे और इससे पहले कि वो उनका कुछ कर दे, हमें उसे पकड़ लेना चाहिए। तब तक इस बात की सूचना स्कॉटलैंड यार्ड तक पहुँच चुकी थी और वहाँ के जासूस फोर्ब्स ने वहाँ पहुंचकर बड़े ही उत्साह से मामले को अपने हाथ में ले लिया था। हमने एक घोड़ा गाड़ी किराए पर ली और आधे घंटे में हम उस पते पर पहुँच गए। एक लड़की ने दरवाज़ा खोला जो मिसेस टैंगी की बड़ी बेटी थी। उसकी माँ तब तक वापस नहीं आई थी, इसलिए हमें इंतज़ार करने के लिए एक कमरे में बैठा दिया गया। करीब दस मिनट बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। यहाँ हमसे एक गलती हुई, जिसके लिए मैं खुद को दोषी मानता हूँ।
हमने लड़की को ये कहते सुना कि मम्मी, आगे वाले कमरे में दो आदमी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। इसके तुरंत बाद हमें किसी के भागने की आवाज़ सुनाई पड़ी। फोर्ब्स और मैंने दौड़कर पिछले कमरे या रसोई का दरवाज़ा खोल दिया, लेकिन वो औरत हमसे पहले ही वहां पहुंच गई थी। उसने हमारी तरफ शंका भरी नजरों से देखा और अचानक मुझे पहचान लेने के बाद उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगीं। उसने सहमते हुए पूछा, क्या आप ऑफिस वाले मिस्टर फेल्प्स हैं? जब तुम हमसे बचकर भाग रही थी तो तुम्हें क्या लगा था कि हम लोग कौन हैं? जासूस फोर्ब्स ने उससे पूछा। जी, मुझे लगा कि आप लोग वसूली करने वाले एजेंट हैं। हमारी किसी दुकानदार से लेन देन को लेकर थोड़ी परेशानी चल रही है। तुम्हारा इतना कह देना ही काफी नहीं होगा। हमारे पास इस बात को मानने का पर्याप्त कारण है कि विदेश कार्यालय से वो महत्वपूर्ण कागज तुमने ही लिया है और तुम उसे ठिकाने लगाने के लिए ही यहाँ भागकर आई हो। तुम्हारी तलाशी और पूछताछ के लिए तुम्हें हमारे साथ स्कॉटलैंड यार्ड वापस चलना पड़ेगा। उसके रोने धोने और विरोध करने की सारी पैंतरेबाजी बेकार गई। एक गाड़ी मंगवाई गई जिसमें बैठकर हम तीनों वापस आ गए। सबसे पहले हमने रसोई और चूल्हे की जांच की कि कहीं कुछ जलाया तो नहीं गया था। रसोई में राख या कागज के टुकड़ों का कोई निशान नहीं था। जब हम स्कॉटलैंड यार्ड पहुंचे तो जांच के लिए उसे महिला पुलिसकर्मी को सौंप दिया गया। उसके वापस आने तक हम असमंजस की स्थिति में उसका इंतजार करते रहे। उसके पास कागज मिलने के कोई संकेत नहीं थे। अब ये स्थिति और भी भयानक हो गई। शायद वॉटसन ने आपको बताया होगा कि मैं स्कूल में एक डरपोक और बहुत ही संवेदनशील लड़का था। मेरा स्वभाव ऐसा ही है। मैंने अपने मामा और मंत्रिमंडल में उनके साथियों के बारे में सोचा कि किस तरह से मैंने उनके, अपने और हमसे जुड़े हरेक व्यक्ति के लिए एक शर्मनाक स्थिति उत्पन्न कर दी है। इस असाधारण दुर्घटना का क्या मैं अकेला ही शिकार था? जब राजनीतिक हित दांव पर लगे हों तो किसी को किसी तरह की कोई छूट नहीं मिलती। मैं बहुत ही शर्मनाक और निराशाजनक रूप से तबाह हो गया था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब मुझे क्या करना चाहिए। मुझे लग रहा था कि मेरी गलती के कारण ही स्थिति इतनी गंभीर हो गई है। मुझे धुंधली सी याद है कि कुछ कर्मचारियों ने मुझे सांत्वना देने की कोशिश की थी। उनमें से एक मेरे साथ वाटरलू तक आया था ताकि मैं वोकिंग जाने वाली ट्रेन पकड़ सकूं। मेरे ख्याल से उस पूरी यात्रा में मेरे साथ आने वाले सज्जन डॉक्टर फेरियर थे, जो मेरे घर के पास ही रहते थे और उसी ट्रेन में यात्रा कर रहे थे। उन्होंने बड़ी ही दयालुता दिखाते हुए मेरी जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली थी।
स्टेशन पर मेरे ऊपर दौरा पड़ा और घर पहुँचने से पहले ही मैं एक अर्धविक्षिप्त आदमी बनकर रह गया था। आप कल्पना कर सकते हैं कि उस समय मेरे घर वालों की क्या हालत हुई होगी जब डॉक्टर ने फ़ोन करके उन्हें मेरी हालत के बारे में बताया होगा। मेरी मंगेतर और मेरी माँ का दिल टूट गया था। डॉक्टर फेरियर ने स्टेशन पर जासूस को कहते सुना था कि अगर मुझे घटना का वृत्तांत फिर से सुनाया जाए तो मेरी हालत ठीक हो सकती है, लेकिन उसकी ये सलाह भी मामले को बदल नहीं सकी। अब तक सबको पता चल गया था कि मैं लंबे समय तक बीमार रहने वाला हूँ, इसलिए जोसेफ को अपना बिस्तर उठाकर इस आरामदेह कमरे से जाना पड़ा और मेरा कमरा रोगी के कमरे में परिवर्तित हो गया। मुझे इस कमरे में लिटा दिया गया और मैं नौ हफ्तों तक दिमागी बुखार से तड़पता हुआ आधी बेहोशी की हालत में पड़ा रहा। अगर मिस हैरिसन और डॉक्टर ने मेरी देखभाल न की होती तो इस समय मैं आपसे बात न कर रहा होता। वो दिन में खुद मेरी देखभाल करती थी और रात के लिए उसने एक नर्स को भाड़े पर रख लिया था, क्योंकि अपने पागलपन के दौरे के दौरान मैं कुछ भी कर सकता था। धीरे धीरे मेरी हालत सुधरने लगी, लेकिन मेरी याददाश्त पूरी तरह से सिर्फ़ तीन दिन पहले ही लौटी है। कभी कभी मुझे लगता है कि शायद ये ना लौटती तो ज़्यादा अच्छा होता। थोड़ा ठीक होते ही मैंने सबसे पहले मिस्टर फोर्ब्स को तार दिया। उन्होंने आकर मुझे बताया कि हालाँकि सारा काम हो चुका है, लेकिन किसी सुराग का कोई संकेत अभी तक नहीं मिला है। चौकीदार और उसकी पत्नी से गहराई से पूछताछ की गई, लेकिन कुछ पता नहीं चला। उसके बाद पुलिस का संदेह गौरौट नाम के उस लड़के पर गया जो उस रात ओवरटाइम काम कर रहा था। उसका उस रात कार्यालय में रुकना और उसका फ्रांसीसी नाम दो ऐसी बातें थीं जो संदेह पैदा करती थीं, लेकिन सच्चाई ये थी कि उसके जाने से पहले मैंने अपना काम शुरू किया ही नहीं था। उसके खिलाफ कुछ नहीं मिला और इसीलिए इस केस को बंद कर दिया गया। आखिरी उम्मीद के तौर पर अब मैं पूरी तरह से आपकी शरण में हूँ। यदि आप भी मुझे निराश करते हैं तो समझ लीजिए कि मेरी इज़्ज़त और पद दोनों हमेशा के लिए मुझसे छिन जाएँगे। इतना कहकर वो बेजान सा होकर अपने बिस्तर पर लुढ़क पड़ा। नर्स ने उसे कोई ताकत की दवा दी। होम्स शांति से अपनी आँखें बंद किए बैठा था। किसी अजनबी के लिए उसका ये रवैया विचित्र हो सकता था, लेकिन मैं उसकी इस आदत को अच्छी तरह से जानता था। आखिरकार उसने कहा, आपने अपनी बात पूरी स्पष्टता से बताई है और मेरे पास पूछने के लिए कोई ज़्यादा सवाल नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपसे कुछ चीज़ें जानना चाहता हूँ। क्या आपने किसी को बताया था कि आपको ये खास काम पूरा करने के लिए दिया गया है? किसी को भी नहीं, सर। जैसे मिस हैरिसन को भी नहीं?
जी नहीं, जब मुझे ये काम करने को कहा गया था, उसके और काम को शुरू करने के बीच मैं वोकिंग लौटा ही नहीं था। कोई आदमी वहाँ आपसे मिलने भी नहीं आया? जी नहीं, कोई भी नहीं। ऑफ़िस में किसी को अपने तरीके से इसके बारे में कुछ पता चला हो सकता है? जी हाँ, सबने उसे देखा था। उस चौकीदार के बारे में आप कुछ जानते हैं? सिर्फ़ इतना ही कि वो एक रिटायर्ड फौजी है। किस रेजिमेंट का है? जी, मेरे ख्याल से कोल्ड स्ट्रीम गार्ड्स का। ठीक है, बाकी की बातें मैं फोर्ब्स से पूछ लूँगा। यहाँ के अधिकारी तथ्यों को इकट्ठा करने में माहिर हैं। ये बात अलग है कि वो उनसे कोई फ़ायदा नहीं उठा पाते। ये गुलाब भी कितनी प्यारी चीज़ है। इतना कहते कहते होम्स अपनी जगह से खड़ा हो गया और खुली खिड़की के पास चला गया और उस पर झुककर बाहर लहलहाते लाल और हरे गुलाबों की खुशबू सूंघने लगा। मेरे लिए उसके चरित्र का ये रूप बिल्कुल नया था, क्योंकि मैंने इससे पहले उसे कभी इस तरह की चीज़ों में रुचि लेते नहीं देखा था। उसने खिड़की पर अपनी पीठ टिका दी और आँखें इस तरह से बंद कर लीं जैसे कोई बहुत ही खूबसूरत सपना देख रहा हो। फिर उसने एक उपदेशक की तरह बोलना शुरू किया, धर्म के अलावा ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसमें अनुमान लगाना इतना ज़रूरी हो। तर्कशास्त्री इसे वास्तविक विज्ञान का रूप दे सकते हैं। अच्छाई के प्रति हमारी दूरदर्शिता इन्हीं फूलों पर आकर टिक जाती है। पहली नज़र में बाकी सारी चीज़ें, जैसे हमारी शक्तियाँ, हमारी इच्छाएँ, हमारा भोजन, हमारे अस्तित्व के लिए आवश्यक हैं। लेकिन इन गुलाबों की तो बात ही कुछ और है। इनकी खुशबू और इनके रंग जीवन की सुंदरता है। ये उसके लिए कोई शर्त नहीं लगाते और इनकी यही विशेषता हमारे लिए वरदान है। इसलिए मैं फिर से कहता हूँ कि हमें फूलों से सबसे ज़्यादा आशा होनी चाहिए। पर्सी फेल्प्स, उसकी नर्स और मैं तीनों मुँह बाए उसकी इस अजीब हरकत को देख रहे थे। मैं जो उसे अच्छी तरह जानता था, मुझे भी उसकी इस बेतुकी हरकत का कोई मतलब समझ में नहीं आ रहा था। कुछ देर तक और उसका ये ड्रामा देखने के बाद नर्स आखिर चिल्ला पड़ी, मिस्टर होम्स, क्या आपको इस रहस्य को सुलझाने की कोई संभावना दिखाई देती है या नहीं? होम्स ने इस तरह से अपनी आँखें खोली जैसे गहरी नींद से जगा हो। फिर बोला, अच्छा वो, अगर मैं ये कहूँ कि ये केस बड़ा ही जटिल और मुश्किल है तो ये गलत नहीं होगा, लेकिन मैं आप सबको वचन देता हूँ कि मैं इस बारे में विचार करूँगा और अगर मेरे दिमाग में कोई बात आई तो आपको ज़रूर बताऊँगा। क्या आपको कोई सुराग दिखाई दे रहा है? पर्सी फेल्प्स ने पूछा। तुमने मुझे सात सुराग दिए हैं, लेकिन मैं उन्हें टेस्ट करने के बाद ही कुछ कहना चाहूँगा। क्या आपको किसी पर शक है? मुझे अपने आप पर शक है। जी, क्या मतलब? मुझे खुद पर संदेह है कि मैं इतनी जल्दी नतीजे पर नहीं पहुँच पाऊँगा। तो फिर आप लंदन जाकर अपने नतीजों का परीक्षण कीजिए, मिस हैरिसन ने कहा।
आपकी राय बहुत अच्छी है, मिस हैरिसन। मुझे लगता है, वॉटसन, कि हम ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाएँगे। अपने आप को झूठी तसल्ली मत देना, मिस्टर फेल्प्स। ये मामला बहुत ही पेचीदा और उलझा हुआ है। जब तक आप किसी हल के साथ यहाँ दोबारा नहीं आते, तब तक मेरा बुखार नहीं उतरेगा, पर्सी ने बहुत ही निराश स्वर में कहा। वैसे तो मेरी रिपोर्ट नेगेटिव ही होगी, लेकिन कल मैं उसी ट्रेन से फिर आऊँगा। दोबारा आने का वादा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये जानकर कि कुछ किया जा रहा है, मेरी जान में जान आ जाती है। सौभाग्य से मुझे मेरे मामा का एक पत्र मिला है। वो गुस्सा करने के बजाय शांत हैं, शायद मेरी गंभीर बीमारी की वजह से। उन्होंने इस बात को दोहराया है कि ये मामला विशेष रूप से महत्व का है और उन्होंने ये भी कहा है कि जब तक मुझे ठीक होकर अपनी बदकिस्मती को सुधारने का एक और मौका नहीं मिल जाता, तब तक मेरे भविष्य के बारे में कोई कदम नहीं उठाया जाएगा, यानी मुझे बर्खास्त नहीं किया जाएगा। बहुत बढ़िया, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। चलो वॉटसन, हमारे पास बहुत काम है। इतना कहकर होम्स तेज कदमों से कमरे से बाहर निकल गया। मैं उसके पीछे था। जोसेफ हैरिसन हमें अपनी गाड़ी में स्टेशन तक छोड़ने आया और जल्दी ही हम पोर्ट्समाउथ जाने वाली ट्रेन में थे। जब तक हम क्लैपहैम जंक्शन को पार नहीं कर गए, होम्स गहन विचारों में लीन रहा और उसने एक बार भी अपना मुँह नहीं खोला। फिर उसने कहा, मेरे ख्याल से पर्सी शराब नहीं पीता। अच्छा वॉटसन, मिस हैरिसन के बारे में तुम्हारी क्या राय है? वो एक अच्छी और चरित्रवान लड़की लगती है, मैंने कहा। हाँ, लेकिन वो अच्छी किस्म की है या फिर ये हो सकता है कि मैंने उसे समझने में कोई भूल की है। वो और उसका भाई दोनों ही अपने नॉर्थम्बरलैंड खाड़ी निवासी इस्पात कारोबारी पिता की संतानें हैं। उस लड़की से वो पिछले जाड़े में सफ़र के दौरान मिला होगा और उसने अपने लोगों से उसका परिचय अपने भाई और रक्षक के रूप में कराया होगा। तभी उसके ऊपर ये मुसीबत आ गई और लड़की अपने प्रेमी की सेवा करने के लिए वहीं रुक गई और उसका भाई जोसेफ भी एक आरामदेह जगह पाकर खुद भी वहीं रुक गया। आज का दिन काफ़ी पूछताछ करने वाला दिन होने वाला है और मेरी डॉक्टरी की प्रैक्टिस। मेरे मुँह से इतने ही शब्द निकले थे कि होम्स ने गुस्से से मेरी बात काट दी और बोला, ठीक है, अगर तुम्हें अपना केस मेरे केस से ज़्यादा रोचक लगता है तो ठीक है, जाओ, वही करो। माय डियर होम्स, मैं ये कहने जा रहा था कि इस साल कारोबार के लिहाज से ये मंदी का मौसम है, इसलिए एक दो दिन तो मेरी प्रैक्टिस अपने आप भी चल जाएगी। पहले पूरी बात तो सुना करो। अपने मजाकिया स्वभाव पर वापस लौटते हुए होम्स ने कहा, बहुत बढ़िया। तो फिर हम दोनों एक साथ मिलकर इस केस की जाँच करेंगे। मेरे ख्याल से हमें शुरुआत फोर्ब्स से मुलाकात करने से करनी चाहिए। वो हमें वो सारी जानकारी उपलब्ध करा देगा जो हमें चाहिए, वरना हम यही सोचते रहेंगे कि केस की शुरुआत किस दिशा से की जाए। तुमने कहा कि तुम्हें कोई सुराग मिल गया है, क्या वाकई ऐसा है? मैंने पूछा। हाँ, सुराग तो बहुत सारे हैं, लेकिन उनका मूल्यांकन हम आगे की जाँच के आधार पर करेंगे। सबसे मुश्किल जाँच उस अपराध की होती है जिसका कोई उद्देश्य नहीं होता, लेकिन हमारा जो मामला है वो बिना उद्देश्य वाला नहीं है। जरा सोचो, इस काम से किसे फ़ायदा हो सकता है? वो आदमी फ्रांस का राजदूत हो सकता है, रूस का राजदूत हो सकता है, या फिर कोई तीसरा भी हो सकता है जो इन दोनों में से किसी को वो संधि बेच दे। और फिर इस लिस्ट में लॉर्ड होल्डहर्स्ट भी तो शामिल हैं। पर्सी के मामा? मैंने हैरानी से कहा। हाँ, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि एक नेता कभी खुद को ऐसी स्थिति में पाए जहाँ उसे इस दस्तावेज़ के अचानक नष्ट हो जाने का कोई अफसोस ना हो। अरे नहीं नहीं, उनके जैसा सम्मानित नेता भला कभी ऐसा कर सकता है? ये सोचना भी बेकार की बात है, मैंने कहा। मैंने ये नहीं कहा कि ऐसा है ही, ये एक संभावना है और हम इस संभावना को भी ध्यान में रखकर काम करेंगे। हम लॉर्ड से आज ही मिलेंगे और पता करेंगे कि वे हमें कुछ बता सकते हैं या नहीं। मैंने उनसे पूछताछ की रूपरेखा पहले से ही तैयार कर ली है। पहले से ही तैयार कर ली है? क्या मतलब? मैंने कहा। मैंने वोकिंग स्टेशन से लंदन के सारे शाम के समाचार पत्रों को तार भेज दिए हैं। उनमें से हर एक में ये विज्ञापन प्रकाशित होगा। इतना कहकर उसने अपनी डायरी से एक पन्ना निकालकर मुझे दिखाया। उस पर यह लिखा था, दस पाउंड का इनाम। उस घोड़ा गाड़ी का नंबर बताने वाले को जिसने तेईस मई की रात पौने दस बजे किसी सवारी को चार्ल्स स्ट्रीट पर स्थित विदेश कार्यालय पर या उसके आसपास उतारा हो। संपर्क करने का पता 221 बी बेकर स्ट्रीट। क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि चोर कैब में आया था? मैंने पूछा। अगर नहीं भी आया होगा तो कोई हर्ज नहीं। मिस्टर पर्सी फेल्प्स का ये कहना सही है कि छिपने की कोई जगह ना तो कमरे में है और ना ही गलियारों में। इसका मतलब ये हुआ कि चोर शर्तिया बाहर से आया होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो इतनी गीली रात में बाहर से आया, फिर भी उसके जूते का कोई निशान फर्श पर नहीं पड़ा। तो इसका मतलब इसी बात की संभावना ज़्यादा है कि वो कैब में ही आया था। ऐसा अनुमान लगाने में मेरे ख्याल से कोई हर्ज नहीं है।
हाँ, बात तो तुम्हारी सही है, मैंने कहा। होम्स ने आगे कहा, ये तो बहुत सारे सुरागों में से पहला सुराग है। ये हमें किसी दिशा में ज़रूर लेकर जाएगा। और फिर वो घंटी भी तो है जो इस केस की सबसे महत्वपूर्ण बात है। घंटी क्यों बजी? क्या घंटी बजाने वाला चोर ही था जिसने गलती से ये काम कर दिया? या फिर चोर के साथ कोई और भी था जिसने अपराध को रोकने की मंशा से घंटी बजा दी हो? या फिर वो सिर्फ़ एक दुर्घटना थी? इतना कहकर होम्स फिर से अपने विचारों में डूब गया। जब हम अपने ठिकाने पर पहुँचे, तब तीन बजकर बीस मिनट हो रहे थे। हमने जल्दी से लंच किया और तुरंत स्कॉटलैंड यार्ड के लिए रवाना हो गए। होम्स ने फोर्ब्स को पहले ही तार भेज दिया था, इसलिए जब हम वहाँ पहुँचे तो वो हमारे स्वागत में तैयार खड़ा था। जब उसे ये पता चला कि हम किसी संदेह के कारण वहाँ आए हैं तो वो एकदम ठंडा पड़ गया। उसने कड़वे स्वर में कहा, देखिए मिस्टर होम्स, मैंने आपके तौर तरीकों के बारे में पहले काफ़ी सुन रखा है। आप पुलिस से सारी सूचना प्राप्त करने के लिए तो हमेशा तैयार रहते हैं और उसके आधार पर जब आप केस को सुलझा लेते हैं तो उसका सारा क्रेडिट खुद ले लेते हैं। पुलिस को तो बीच में अड़ने ही नहीं देते। होम्स ने बिना विचलित हुए बड़े ही ठंडे स्वर में कहना शुरू किया, असली बात इसके बिल्कुल उलट है मेरे दोस्त। मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरे तिरपन मामलों में से सिर्फ़ चार में मेरा नाम आया है, बाकी उनतालीस मामलों को सुलझाने का क्रेडिट पुलिस को ही दिया गया है। अगर तुम्हें ये बात मालूम नहीं है तो मैं तुम्हें इसके लिए दोष नहीं देता, क्योंकि तुम अभी नए और नौसिखिए हो। लेकिन अब अगर तुम नई ज़िम्मेदारी लेना चाहते हो तो तुम्हें मेरे साथ काम करना पड़ेगा, मेरे खिलाफ नहीं। होम्स की बात सुनकर उसकी सारी अकड़ ढीली पड़ गई। उसने बड़े ही मुलायम स्वर में कहा, अगर मुझे एक दो क्लू मिल जाएँ तो मुझे बड़ी खुशी होगी। मुझे इस मामले में अभी तक वाकई कोई श्रेय नहीं मिला है। तुमने अब तक क्या क्या कदम उठाए हैं, ये बताओ मुझे, होम्स ने कहा। हमने चौकीदार टैंगी का पीछा किया। उसने अपनी रेजिमेंट अच्छे चाल चलन के साथ छोड़ी थी और हमें उसके खिलाफ कुछ भी नहीं मिला। हालाँकि उसकी पत्नी का स्वभाव काफ़ी बुरा है और मेरा अनुमान है कि इस मामले में वो जितना बता रही है, उससे कहीं ज़्यादा जानती है। क्या तुमने उसका पीछा किया था? हमने उसके पीछे अपनी एक महिला कांस्टेबल लगा रखी थी। उसे उसके खिलाफ कुछ नहीं मिला, सिवाय इस बात के कि उसे शराब पीने की बुरी आदत है। होम्स ने कुछ सोचते हुए कहा, मेरे ख्याल से उसके घर वसूली करने वाले आया करते थे ना? जी हाँ, लेकिन उनका भुगतान कर दिया गया है। भुगतान के लिए उसके पास पैसा कहाँ से आया?
उसकी पेंशन ड्यू थी, शायद उसी से दिया होगा। उसके खाते में पैसा होने का तो कोई संकेत हमें नहीं मिला था। और उसने उस बात के लिए क्या स्पष्टीकरण दिया कि जब मिस्टर पर्सी ने कॉफ़ी के लिए घंटी बजाई थी तो अपने पति की जगह वो ऊपर गई थी? जी, उसने कहा कि उसका पति काफ़ी थका हुआ था, इसलिए उसने उसे थोड़ा आराम करने के लिए कह दिया था और वो खुद ऊपर चली गई थी। तो वो ज़रूर उसकी बात मानकर आराम करने के लिए कुर्सी पर बैठा होगा और कुछ देर बाद उसे नींद आ गई होगी। चौकीदार के खिलाफ तो कुछ नहीं है, लेकिन औरत के चरित्र के बारे में तुम्हारा क्या कहना है? क्या तुमने उससे ये पूछा कि उस रात वो जल्दी में भागकर कहाँ गई थी? जी, उसने कहा कि उसे और दिनों की अपेक्षा थोड़ी देरी हो गई थी, इसलिए वो जल्दी घर पहुँचना चाहती थी। क्या तुमने उससे ये पूछा कि मिस्टर फेल्प्स उसके जाने के 20 मिनट बाद निकले, लेकिन फिर भी उससे पहले उसके घर कैसे पहुँच गए? जी, पूछा था। उसने कहा कि इसका कारण बस और तांगे की रफ्तार में अंतर था। क्या उसने इस बात का कोई संतोषजनक उत्तर दिया कि वो घर पहुँचने के बाद भागकर रसोई में क्यों गई थी? जी हाँ, उसने कहा कि उसने उधारी मांगने वालों को जो पैसे देने थे वो रसोई घर में रखे थे, उन्हें लेने के लिए वो वहाँ गई थी। ओह, तो उसके पास हर सवाल का जवाब था। क्या तुमने उससे ये पूछा कि वहाँ से आने के बाद वो चार्ल्स स्ट्रीट में भटकते किसी आदमी से मिली थी? जी हाँ, पूछा था, और उसने कहा कि उसने सिपाही के अलावा वहाँ और किसी को नहीं देखा। बहुत बढ़िया, लगता है तुमने उससे काफी बारीकी से पूछताछ की है। उसके बाद तुमने और कुछ किया? जी, क्लर्क गोरोट का पूरे नौ हफ़्ते तक पीछा किया गया, लेकिन उसका भी कोई परिणाम नहीं निकला। हमारे पास उसके खिलाफ भी कोई सबूत नहीं है। कोई और महत्वपूर्ण बात? जी हाँ, सबसे महत्वपूर्ण बात तो यही है कि हमारे पास आगे बढ़ने के लिए एक भी सबूत नहीं है। क्या तुमने घंटी बजने के बारे में कोई अनुमान लगाया कि उसे किसने बजाया होगा? होम्स ने पूछा। जी, आपसे सच कहूँ तो यही प्रश्न मुझे भी परेशान कर रहा है। वो कोई सीधा साधा आदमी होगा जिसने बिना कारण ही घंटी बजा दी होगी। वो वाकई एक विचित्र घटना थी। इतनी जानकारी देने के लिए तुम्हारा धन्यवाद। मैं अपराधी को पकड़कर तुम्हारे हवाले करने वाला हूँ। जल्दी ही ये खुशखबरी तुम्हें मिलने वाली है। चलो वॉटसन। वहाँ से निकलते हुए मैंने पूछा, अब हम कहाँ जा रहे हैं होम्स? अब हम जा रहे हैं लॉर्ड होल्डहर्स्ट के पास। ये हमारी खुशकिस्मती थी कि लॉर्ड अभी भी डाउनिंग स्ट्रीट पर स्थित अपने कार्यालय में मौजूद थे और होम्स ने जब अपना कार्ड अंदर भेजा तो हमें तुरंत अंदर बुला लिया गया। उन्होंने अपने चिरपरिचित अंदाज में विनम्रता से हमारा स्वागत किया। हमें फायरप्लेस के पास दो आरामदायक सोफों पर आमने सामने बैठा दिया गया। लॉर्ड ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं आपके नाम से अच्छी तरह परिचित हूँ, मिस्टर होम्स, और मैं सचमुच ये बहाना नहीं बना सकता कि मैं आपके आने का उद्देश्य नहीं जानता। हमारे ऑफ़िस की ये पहली घटना है जिसने आपका ध्यान आकर्षित किया है। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप किसके लिए काम कर रहे हैं? मैं जिनके लिए काम कर रहा हूँ, उसका नाम है पर्सी फेल्प्स, होम्स ने कहा। अरे, वो बदनसीब बच्चा तो मेरा भांजा है। आप इस बात को समझ सकते हैं कि अपने रिश्ते के कारण मेरा उससे कुछ पूछताछ करना असंभव है। मुझे डर है कि इस घटना का उसके भविष्य पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। लेकिन अगर दस्तावेज़ मिल जाए तो? आहा, तब तो सारी सिचुएशन बदल जाएगी। मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, लॉर्ड होल्डहर्स्ट, होम्स ने कहा। आपके सवालों के जवाब देने में मुझे खुशी होगी। मुझे जो भी मालूम है, मैं आपको वो सारी जानकारी ज़रूर दूँगा। क्या आपने इसी कमरे में उसे दस्तावेज़ की कॉपी तैयार करने की हिदायत दी थी? जी हाँ, यही वो कमरा था। फिर तो आपकी बात सुन पाना किसी के लिए भी शायद संभव नहीं था। बिल्कुल भी नहीं, इसका तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। क्या आपने कभी किसी के सामने दस्तावेज़ की कॉपी बनवाने की मंशा से उसे किसी को देने की बात की थी? जी, कभी भी नहीं। आपको पूरा विश्वास है? जी हाँ, पूरा विश्वास है। अच्छा ये बताइए, आपने किसी से कभी इस बारे में बात नहीं की और फेल्प्स ने भी किसी से कभी कुछ नहीं कहा तो इसका मतलब ये हुआ कि कमरे में चोर की उपस्थिति अकस्मात हुई और उसने मौका देखकर उसे उठा लिया। लॉर्ड मुस्कुराकर बोले, अब आप मुझे मेरी सीमा से बाहर ले जा रहे हैं, मिस्टर होम्स। एक पल सोचने के बाद होम्स ने कहा, एक और ज़रूरी सवाल है जिस पर मैं आपसे चर्चा करना चाहता हूँ। जहाँ तक मुझे लगता है, आपको इस बात का डर था कि अगर इस संधि के मसौदे के बारे में जानकारी पब्लिक हो गई तो उसके बहुत खतरनाक नतीजे हो सकते हैं। लॉर्ड के चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आईं। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा गंभीर परिणाम। क्या अभी तक वैसा कोई परिणाम सामने आया है? जी, अभी तक तो नहीं। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर उस संधि का मसौदा रूसी या फ्रांसीसी दूतावास तक पहुँच गया होता तो आपको कुछ ना कुछ खनक ज़रूर सुनाई दी होती, है कि नहीं? जी हाँ, आपकी बात बिल्कुल सही है, लॉर्ड ने कहा। अब तक दस हफ़्ते बीत चुके हैं, फिर भी उस बात की कोई चर्चा नहीं है। इसका मतलब यह हुआ कि यह मानना गलत नहीं होगा कि अभी तक संधि उनके पास नहीं पहुँची है। लॉर्ड ने अपने कंधे उचकाए। देखिए मिस्टर होम्स, हम ये नहीं मान सकते कि चोर ने उस संधि को फ्रेम में मढ़वाकर अपने कमरे में तस्वीर की तरह लटकाने के लिए चुराया होगा।
होम्स ने कहा यह भी तो हो सकता है कि वो अच्छी कीमत मिलने का इंतज़ार कर रहा हो। अगर उसने कुछ समय और इंतज़ार किया तो उसे इसके लिए फूटी कौड़ी भी नहीं मिलने वाली, क्योंकि कुछ महीनों के बाद तो उसकी अवधि ही खत्म हो जाएगी, लॉर्ड ने कहा। यही तो यही सबसे महत्वपूर्ण बात है, होम्स ने कहा। सचमुच ये मानना संभव है कि चोर अगर अचानक बीमार हो गया हो तो होम्स की तरफ़ टेढ़ी निगाहें डालते हुए राजनेता ने कहा, जैसे कि उदाहरण के लिए दिमागी बुखार। होम्स ने शांत भाव से कहा, मैंने ऐसा तो नहीं कहा था। खैर, हम आपका काफ़ी कीमती समय ले चुके हैं और अब हम आपसे विदा लेना चाहेंगे। Good day. उसके बाद हम दोनों वहाँ से बाहर निकल आए। व्हाइट हॉल में वापस आने के बाद होम्स ने कहा, वो काफ़ी अच्छे इंसान हैं, लेकिन उनको अपने पद पर बने रहने के लिए संघर्ष करना पड़ेगा। वो कोई अमीर आदमी नहीं है। तुमने इस बात पर ज़रूर गौर किया होगा कि उनके जूतों पर दोबारा सोल चढ़ाया गया है। अब मैं तुम्हें अपना असली काम करने से और नहीं रोकूँगा, वॉटसन। जब तक हमारे कैब वाले विज्ञापन का उत्तर नहीं मिल जाता, तब तक मेरे पास कोई दूसरा काम नहीं है। लेकिन अगर तुम कल की तरह उसी ट्रेन से कल मेरे साथ फिर से वोकिंग चल सको तो मैं तुम्हारा बहुत ही आभारी रहूँगा। उसके कहे अनुसार मैं अगले दिन उससे मिला और हम दोनों साथ साथ वोकिंग तक गए। उसने बताया कि अब तक ना तो उसे उसके विज्ञापन का उत्तर मिला है और ना ही केस पर कोई ताज़ा जानकारी मिली है। पूरे रास्ते वो नाप तौल की बर्टिलियन प्रणाली की चर्चा करता रहा और उस प्रणाली को विकसित करने वाले फ्रांसीसी विद्वान की। जब हम पर्सी के घर पहुँचे तो वो पहले की अपेक्षा कुछ बेहतर दिखाई दे रहा था। हमें देखते ही उसने उठकर हमारा स्वागत किया। कोई खबर मिली? उसने उत्सुकता से पूछा। होम्स ने उसे बताया, मेरी रिपोर्ट अभी भी नेगेटिव है। मैं पहले फोर्ब्स से मिला और फिर तुम्हारे मामा से। मैंने अपने मन में पूछताछ का एक खाका तैयार किया है, जिससे हमें कोई ना कोई सुराग ज़रूर मिलेगा। मिस हैरिसन ने उम्मीद भरी नज़रों से होम्स को देखते हुए पूछा, यानी आप अभी तक हार नहीं माने हैं? कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसा कहने और सोचने के लिए ईश्वर आपका भला करे। अगर हम अपना साहस और धैर्य बनाए रखें तो सच्चाई ज़रूर निकलकर बाहर आएगी। फेल्प्स ने अपने सोफे पर फिर से बैठते हुए कहा, मेरे पास आपको बताने के लिए कुछ है, मिस्टर होम्स। कल रात जो घटना हुई, उसके बाद तो मुझे ऐसा लगने लगा है कि मेरे चारों तरफ़ कोई षड्यंत्र हो रहा है और मेरी इज़्ज़त के साथ साथ मेरी जान भी खतरे में है।
सुनने में ये बात थोड़ी अविश्वसनीय लगती है, लेकिन मुझे अभी तक यही लगता था कि इस दुनिया में मेरा कोई दुश्मन नहीं है, लेकिन कल रात की घटना के बाद मैं इसी नतीजे पर पहुँचा हूँ कि कोई है जो मेरी जान लेना चाहता है। मेहरबानी करके मुझे पूरी बात सुनाइए, होम्स ने कहा। पर्सी ने कहना शुरू किया, दरअसल आपके आ जाने के बाद मेरे दुखी मन को थोड़ी सांत्वना मिली थी और इसीलिए कल रात मैं काफ़ी अच्छी तरह से सोया। ऐसा काफ़ी दिनों के बाद हुआ था। मैंने कमरे में नाइट बल्ब जला रखा था। रात के करीब दो बजे हल्का सा शोर सुनकर मेरी आँख खुल गई। वो आवाज़ ठीक वैसी थी जैसी किसी चूहे के कोई चीज़ को कुतरने से आती है। मैं कुछ देर तक करवटें लेता रहा और आखिर में मैंने सोच लिया कि ये कोई चूहा ही रहा होगा। लेकिन तभी आवाज़ तेज होने लगी और खिड़की में से एक तेज धार वाली धातु की चीज़ मुझे अंदर आती दिखाई पड़ी। मैं हैरान होकर अपने बिस्तर पर बैठ गया। अब मुझे इस बात में कोई संदेह नहीं रहा था कि वो किस चीज़ की आवाज़ थी। पहली आवाज़ तब आई जब किसी ने खिड़की के दरवाजों के बीच बनी दरार में किसी औज़ार को घुसाने की कोशिश की और दूसरी आवाज़ तब आई जब किसी ने खिड़की को खोलने के लिए उसे बाहर से धक्का दिया। उसके बाद दस मिनट तक सन्नाटा छाया रहा। मानो बाहर खड़ा आदमी ये जानने की कोशिश कर रहा हो कि कहीं उस आवाज़ से मैं जाग तो नहीं गया। उसके बाद खिड़की खुलने की धीमी सी आवाज़ आई। मैं जल्दी से उठकर खिड़की तक गया और मैंने उसका दरवाज़ा एक झटके से खोल दिया। वहाँ पर एक आदमी सिमट कर बैठा हुआ था। इससे पहले कि मैं उसे ठीक से देख पाता, वो बिजली की तरह वहाँ से गायब हो गया। उसने अपनी गर्दन तक चोगे जैसी कोई चीज़ पहन रखी थी। इस बारे में मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूँ कि उसके हाथ में कोई हथियार ज़रूर था। मेरे ख्याल से वो एक लंबा सा चाकू था। उसकी धुंधली चमक मैंने तब देखी थी जब वो भागने के लिए पीछे मुड़ा था। अगर मेरे अंदर पहले जैसी ताकत होती तो मैं उसका पीछा ज़रूर करता। मैंने घंटी बजाकर सारे घर को जगा दिया। लोगों के आने में थोड़ी देरी हो गई क्योंकि घंटी किचन में बजती है और सारे नौकर ऊपरी मंजिल पर सोते हैं। मेरी आवाज़ सुनकर जोसफ नीचे आया और उसने बाकी लोगों को जगाया। जब उन लोगों ने जाँच पड़ताल की तो उन्हें खिड़की के नीचे बाहर की तरफ़ कुछ निशान ज़रूर नज़र आए, लेकिन वो बहुत ही अस्पष्ट थे। इसके अलावा लकड़ी की बाड़ में भी एक जगह ऐसी है जहाँ से सड़क दिखाई देती है, वहाँ पर भी कुछ निशान थे। उन्हें देखकर मुझे लगा कि बाड़ पर चढ़ने की कोशिश में वो आदमी शायद गिर गया होगा। मैंने पुलिस को अभी तक इस बारे में कुछ नहीं बताया है, क्योंकि मैंने सोचा कि मैं सबसे पहले आपकी राय ले लूँ। इस पूरी कहानी का होम्स पर बड़ा ही ज़बरदस्त प्रभाव पड़ा। वो अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया और बड़े ही उत्साह से कमरे में चक्कर लगाने लगा। फिर उसने पर्सी से कहा, क्या तुम मेरे साथ घर का एक चक्कर लगा सकते हो? जी हाँ, ज़रूर। लेकिन मेरे ख्याल से थोड़ी धूप निकल आए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि तब तक जोसफ भी आ जाएगा। मैं भी आपके साथ चलूँगी, मिस हैरिसन ने कहा। होम्स ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, मेरे ख्याल से इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मिस। मैं चाहूँगा कि आप जहाँ बैठी हैं, वहीं बैठी रहें। थोड़ी नाराज़गी का इजहार करते हुए लड़की अपनी सीट पर वापस बैठ गई। तब तक उसका भाई आ गया था और हम चारों एक साथ निकल पड़े। हमने घास के मैदान का एक चक्कर लगाया और खिड़की के पास पहुँच गए। खिड़की के नीचे कुछ निशान तो ज़रूर थे, लेकिन वे बहुत ही धुंधले और अस्पष्ट थे। होम्स एक पल के लिए उस जगह पर झुका और फिर अपने कंधों को झटकते हुए खड़ा हो गया। मुझे नहीं लगता कि इससे हमें कोई सुराग मिल सकता है। आओ, घर का एक चक्कर लगाकर देखते हैं कि सेंधमार ने खास करके इसी कमरे को क्यों चुना। मेरे ख्याल से तो उसके लिए मेहमानों वाले कमरे और डाइनिंग रूम की बड़ी खिड़कियाँ ज़्यादा आकर्षक होनी चाहिए थीं। इस बात के जवाब में जोसेफ ने बताया कि वे खिड़कियाँ सड़क से साफ़ साफ़ नज़र आती थीं, इसीलिए चोर ने उन्हें नहीं चुना होगा। अरे हाँ, सचमुच, यहाँ तो एक और भी दरवाज़ा है जिस पर उसे कोशिश करनी चाहिए थी। ये किसके कमरे का दरवाज़ा है? होम्स ने पूछा। ये साइड वाला दरवाज़ा फेरी वालों के लिए है, रात के टाइम इसमें ताला लगा रहता है, पर्सी ने बताया। क्या इस घर में इससे पहले भी ऐसी कोई घटना हुई है? जी नहीं, कभी नहीं, पर्सी ने कहा। क्या तुम्हारे घर में ऐसे कोई कीमती सामान हैं जो चोरी करने वालों को आकर्षित कर सकें, जैसे सोने या चांदी के बर्तन? जी नहीं, ऐसी कोई वस्तु यहाँ नहीं है, मिस्टर होम्स। होम्स अपनी जेब में हाथ डाले पूरे घर का चक्कर काटकर निराश होकर लौट आया। फिर उसने जोसेफ हैरिसन से कहा, पर्सी ने मुझे बताया था कि तुमने कोई ऐसी जगह देखी थी जहाँ से बदमाश बाड़ पर चढ़ा था। जरा वो जगह मुझे दिखाओ। वो युवक हमें उस जगह पर ले गया जहाँ लकड़ी की बाड़ की ऊपर वाली पटरी टूटी हुई थी। लकड़ी का एक छोटा टुकड़ा वहाँ नीचे झूल रहा था। होम्स ने उसे खींचकर बारीकी से उसका निरीक्षण किया। क्या तुमको ये लगता है कि ये कल रात को किया गया है? ये तो काफ़ी पुराना लगता है। हो सकता है आपकी बात सही हो मिस्टर होम्स, लेकिन हमें तो देखकर ऐसा ही लगा था कि ये कल टूटा है। यहाँ दूसरी तरफ़ किसी के कूदने के निशान नहीं हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि हमें कोई मदद मिलेगी। चलो कमरे में चलकर आराम से बात करते हैं, होम्स ने कहा। पर्सी अपने होने वाले साले का हाथ पकड़कर बहुत धीरे धीरे चल रहा था। होम्स ने तेज़ी से घास का मैदान पार किया और हम कमरे की खिड़की पर उन दोनों से पहले पहुँच गए। होम्स ने बड़ी ही गंभीर मुद्रा में कहा, मिस हैरिसन, आपको मेरे लिए एक काम करना है। क्या आप करेंगी? जी हाँ, बिल्कुल, आप हुक्म दीजिए। मैं पर्सी के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए। आप सारा दिन इसी जगह पर बैठी रहेंगी। ध्यान रहे कि आपको पूरे दिन यहाँ बैठने से कोई भी बात किसी भी सूरत में रोक न पाए। आपका इस जगह पर बैठे रहना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लड़की ने हैरानी से उसे देखते हुए कहा, जी, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो मैं ऐसा ही करूँगी, मिस्टर होम्स। जब आप सोने जाएँ तो इस कमरे में बाहर से ताला बंद करके चाबी को अपने साथ लेकर जाइएगा। मुझसे वादा कीजिए कि आप बिल्कुल ऐसा ही करेंगी। लेकिन पर्सी, वो हमारे साथ लंदन जा रहा है और मैं यहाँ रहूँगी। ये काम तुम्हें उसी के लिए करना है। ऐसा करके तुम उसकी ही मदद और सेवा करोगी। जल्दी करो, मुझे वचन दो कि मैंने जो कहा है तुम वही करोगी। लड़की ने सहमति में सिर हिला दिया। उसके भाई ने उससे कहा, अरे तुम वहाँ उदास क्यों बैठी हो एनी? बाहर धूप में आ जाओ। नहीं जोसेफ, मुझे हल्का सिर दर्द है और ये कमरा थोड़ा सुकून देने वाला है, इसलिए मैं यहीं रहूँगी। अब आपका क्या कहना है मिस्टर होम्स? पर्सी ने पूछा। देखिए, इस मामूली से मामले की जाँच के कारण हमें अपनी मुख्य जाँच से ध्यान नहीं हटाना चाहिए। अगर आप मेरे साथ लंदन चलें तो इससे मुझे काफी मदद मिलेगी, होम्स ने कहा। क्या इसी समय? जितनी जल्दी आपको चलने में सुविधा हो। क्या एक घंटा काफी होगा? होम्स ने पूछा। जी हाँ, काफी होगा। क्या आप ये चाहेंगे कि मैं रात को वहीं रुकूं? जी हाँ। ओह, पर्सी ने मुस्कुराते हुए कहा, तब तो मेरा रात वाला दोस्त जब मुझसे दोबारा मिलने आएगा तो ये देखेगा कि चिड़िया तो फुर्र हो गई है। हम सब आपके साथ हैं मिस्टर होम्स, लेकिन आप मुझे ये तो बता दीजिए कि आप करने क्या वाले हैं। क्या आप ये चाहेंगे कि मेरी देखभाल के लिए जोसेफ भी हमारे साथ चले? अरे, उस सब की कोई जरूरत नहीं, होम्स ने कहा। तुम तो जानते ही हो कि मेरा दोस्त वॉटसन एक बहुत ही अच्छा डॉक्टर है। वो तुम्हारी अच्छी तरह देखभाल करेगा। अगर तुम्हारी इजाजत हो तो हम अपना लंच यहीं कर लेते हैं और उसके बाद एक साथ शहर के लिए रवाना हो जाते हैं, होम्स ने कहा। होम्स के सुझाव के अनुसार सारा इंतजाम कर दिया गया, लेकिन मिस हैरिसन होम्स के कहे अनुसार उस कमरे में ही बैठी रही। इस बात के पीछे होम्स की क्या मंशा थी, ये मुझे समझ नहीं आया। मैं बस इतना ही अनुमान लगा सका कि वो मिस हैरिसन को पर्सी से दूर रखना चाहता है। जब हम स्टेशन पर पहुँच गए और गाड़ी में बैठ गए तो होम्स ने बड़े ही मजे से कहा कि उसका वोकिंग से जाने का कोई इरादा नहीं है। मैं और पर्सी मुँह बाए उसका चेहरा देखते रह गए। होम्स ने बड़े ही मजे से कहा, यहाँ एक दो छोटे छोटे मुद्दे हैं जिन्हें जाने से पहले मैं साफ कर लेना चाहता हूँ। तुम्हारा यहाँ पर ना होना मेरी मदद करेगा, इसीलिए मैं तुम्हें लंदन भेज रहा हूँ मिस्टर फेल्प्स।
और सुनो वॉटसन, जब तुम दोनों लंदन पहुँच जाओ तो मेरे ऊपर एक और एहसान करना कि मेरे दोस्त को लेकर बेकर स्ट्रीट चले जाना, और जब तक मैं तुमसे दोबारा ना मिलने आऊँ तब तक वहीं पर रहना, वहाँ से और कहीं बिल्कुल मत जाना। ये तुम दोनों दोस्तों के लिए एक बड़ा ही सुनहरा मौका होगा। तुम दोनों एक साथ एक ही कमरे में रहोगे और अपनी पुरानी यादों को खूब अच्छी तरह ताज़ा कर पाओगे। कल नाश्ते के समय मैं तुम दोनों से मिलने आऊँगा, क्योंकि यहाँ से सुबह जो ट्रेन चलती है वो मुझे आठ बजे वाटरलू पहुँचा देगी। लेकिन लंदन में हमारी जाँच के बारे में आपका क्या कहना है? पर्सी ने बड़े ही उदास स्वर में पूछा। वो काम हम कल कर सकते हैं। मेरे ख्याल से मेरा इस समय यहाँ मौजूद रहना ज्यादा जरूरी है। शायद आप घर जाकर सबको ये कहेंगे कि मेरे कल रात तक लौटने की कोई संभावना नहीं है, पर्सी ने कहा। जी नहीं मिस्टर फेल्प्स, मेरा आपके घर वापस जाने का कोई इरादा नहीं है। तभी गाड़ी चल पड़ी और होम्स ने हाथ हिलाकर हमें विदा किया। गाड़ी में मैंने और पर्सी ने इस नई परिस्थिति पर चर्चा की, लेकिन हमें इसका कोई संतोषजनक उत्तर सूझा नहीं। बेकर स्ट्रीट पहुँचने के बाद हम दोनों पास पास बैठ गए। हमने किसी दूसरे विषय पर बात करने की कोशिश की, लेकिन मैं बहुत बुरी तरह से थक चुका था और फेल्प्स भी अपनी लंबी बीमारी के कारण काफी कमजोर और चिड़चिड़ा हो गया था। मैंने उसका ध्यान दूसरी तरफ मोड़ने के लिए उसे अफगानिस्तान और भारत के अपने किस्से सुनाने की कोशिश की, लेकिन उसकी किसी भी चीज में रुचि नहीं थी। कोई भी विषय उसके मन को निराशा के कुएँ से बाहर नहीं निकाल पा रहा था। वो घूम फिरकर बार बार अपने खोए हुए दस्तावेजों पर ही आ जाता था। शाम होते होते उसकी बेचैनी बहुत ही ज्यादा बढ़ गई। हम दोनों ने रात का खाना भी ठीक से नहीं खाया और उसके बाद अपने अपने बिस्तरों पर बेचैनी से करवटें बदलते रहे। सुबह के किसी समय जाकर शायद मुझे नींद आ गई, क्योंकि जब मेरी आँख खुली तो सुबह के सात बज रहे थे। मैं तुरंत फेल्प्स के कमरे में ये देखने के लिए गया कि वो सोकर उठ गया है या नहीं। मुझे देखते ही उसने सबसे पहला सवाल यही किया कि मिस्टर होम्स वापस आए या नहीं। मैंने उसे सांत्वना देते हुए कहा, अगर उसने वादा किया है तो वो जरूर आएगा। हो सकता है थोड़ी बहुत देर हो जाए, लेकिन आएगा जरूर। मेरी बात बिल्कुल ठीक निकली। आठ बजने के तुरंत बाद एक घोड़ा गाड़ी हमारे दरवाजे पर रुकी और मेरा दोस्त उसमें से बाहर निकला। खिड़की पर खड़े खड़े हमने देखा कि उसके बाएँ हाथ में पट्टी बंधी थी और उसका चेहरा उतरा हुआ था। फेल्प्स ने चिल्लाते हुए कहा, ये तो बुरी तरह से कुट पिट कर आए हैं। मैं ये मानने के लिए विवश था कि वो सही कह रहा था। अब तो लगता है जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी वो भी खत्म हो गई, पर्सी धीरे से बुदबुदाया।
कुछ ही पल के बाद जब होम्स ने कमरे में प्रवेश किया तो मैंने उससे पहला सवाल यही किया, जख्म गहरा तो नहीं है होम्स? अरे ये कुछ नहीं, ये तो मेरी गलती से कुछ खरोंचे लग गई हैं, कोई खास बात नहीं है। तुम दोनों का तो मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे पेट में तो बुरी तरह चूहे दौड़ रहे हैं, क्योंकि मैंने कल से कुछ नहीं खाया है और इसीलिए मैं नीचे से आते वक्त मिसेज हडसन को नाश्ता लगाने के लिए बोलते हुए आया हूँ। वो बस नाश्ता लेकर आती ही होंगी। अगले ही पल मिसेज हडसन चाय की ट्रे हाथ में लिए अंदर दाखिल हुई। चाय को टेबल पर रखकर वे वापस चली गईं और कुछ पल बाद जब दोबारा लौटी तो उनके हाथ में नाश्ते की ट्रे थी, जिसमें लगी तश्तरियों पर कपड़े ढके हुए थे। उनके जाने के बाद होम्स ने चिकन करी की प्लेट पर से कपड़ा उठाते हुए कहा, मिसेज हडसन इस मामले में कमाल की हैं। उनकी रसोई थोड़ी छोटी ज़रूर है, लेकिन वो नाश्ता बहुत ही अच्छा बनाती हैं। तुम्हारी प्लेट में क्या है वॉटसन? मांस और अंडे, मैंने कहा। बढ़िया है। तुम क्या लोगे पर्सी? चिकन करी, अंडे या फिर अपनी पसंद की चीज़ खुद ही ले लोगे? फेल्प्स की उदासी और ज़्यादा गहरी हो चुकी थी और उसे नाश्ते या इस तरह की किसी भी बात में कोई रुचि नहीं थी। उसने धीमे स्वर में कहा, जी धन्यवाद, मुझे भूख नहीं है, मैं कुछ नहीं खाऊँगा। अरे आओ भी, अपने सामने जो डिश रखी है उसे एक बार चख कर तो देखो। जी नहीं, मैंने कहा ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, होम्स ने बड़ी ही कुटिल मुस्कान के साथ कहा। तुम्हें नहीं खाना है तो कोई बात नहीं, जरा आगे बढ़कर मेरी मदद तो कर ही सकते हो। फेल्प्स धीरे धीरे आगे बढ़ा और उसने प्लेट पर से कपड़ा उठाया और उसे देखते ही उसके मुँह से एक जोरदार चीख निकल गई। उसका चेहरा प्लेट के रंग की ही तरह सफ़ेद पड़ गया। प्लेट के बीच में आसमानी रंग के कागजों का एक गोल बंडल रखा हुआ था। वो उसे हाथ में उठाकर पागलों की तरह नाचने लगा। फिर वो कुर्सी पर धड़ाम से गिर पड़ा। वो इतना भावुक हो गया था कि उसे होश में लाने के लिए हमें उसके हलक में ब्रांडी उंडेलनी पड़ी। जब वो थोड़ा संभल गया तो होम्स ने बड़े ही प्यार से उसका कंधा थपथपाते हुए कहा, अरे आराम से बैठ जाओ, इस तरह से उछलना कूदना ठीक नहीं है। वॉटसन तुम्हें बताएगा कि मौका मिलने पर मैं थोड़ी एक्टिंग करने से अपने आप को रोक नहीं पाता हूँ। भगवान आपका भला करे, आपने मेरी इज्जत बचा ली। फेल्प्स ने कागजों के उस बंडल को हाथ में लेकर उसे चूम लिया। फिर उसने उसे अपने कोट की सबसे अंदर वाली जेब में ठूंस लिया। अब आपको नाश्ता करने से रोकने की मेरी हिम्मत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ये जानने के लिए मरा जा रहा हूँ कि आपको ये कहाँ से और कैसे मिला। होम्स ने कॉफी का एक घूंट भरा और अपना ध्यान पूरी तरह से मांस और अंडे पर केंद्रित कर दिया।
नाश्ता करने के बाद उसने खड़े होकर अपना पाइप जलाया और अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ गया। फिर उसने कहा, अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि सबसे पहले मैंने क्या किया और उसके बाद किस तरह से अपना अगला कदम उठाया। स्टेशन से तुम दोनों को विदा करने के बाद मैं सरे की सुंदर वादियों में टहलने चला गया। उसके बाद मैं रीप्ले नाम के एक छोटे से गाँव में पहुँचा, जहाँ पर मैंने एक ढाबे पर चाय पी और सावधानी से अपने फ्लास्क को भी भरवा लिया और ब्रेड का एक पैकेट अपनी जेब में डाल लिया। वहाँ मैं शाम तक रहा। फिर मैं वॉकिंग के लिए चल पड़ा और दिन ढलने के बाद ब्रायर ब्रे के बाहर वाली सड़क पर पहुँच गया। उस सड़क पर काफी भीड़ होती है, इसलिए रास्ता साफ होने के बाद मैं घास के मैदान में लगी बाड़ पर चढ़ गया। पर्सी अचानक बीच में ही बोला, गेट जरूर खुला रहा होगा। ऐसे मामलों में मेरा स्टाइल थोड़ा अलग होता है, होम्स ने कहा। मैंने फर के तीन पेड़ों के बीच में जगह बनाई और उनके पीछे छिप गया। उस जगह पर किसी के मुझे देख पाने की कोई संभावना नहीं थी। मैं झाड़ियों के बीच दूसरी तरफ सिमट कर बैठ गया और एक झाड़ी से दूसरी झाड़ी तक तब तक रेंगता रहा जब तक तुम्हारे सोने के कमरे की खिड़की के सामने गुलाबों के झुरमुट में नहीं पहुँच गया। वहाँ पर बैठकर मैं इंतजार करने लगा। तुम्हारे कमरे के पर्दे खुले हुए थे, इसीलिए मैं साफ साफ देख पा रहा था कि मिस हैरिसन मेज के पास बैठी कोई किताब पढ़ रही थी। पौने दस बजे उन्होंने अपनी किताब बंद की और दरवाजे की कुंडी लगाकर सोने चली गईं। फिर मैंने उनको दरवाज़ा बंद करते हुए सुना और मैं आश्वस्त हो गया कि उन्होंने ताला बंद करने के बाद चाबी निकाल ली थी। चाबी? फेल्प्स चौंकते हुए बोला। हाँ, चाबी। मैंने मिस हैरिसन को यह हिदायत दी थी कि जब वो सोने जाएँ तो बाहर से ताला बंद करके चाबी अपने साथ ले जाएँ। उन्होंने मेरी बात पर पूरी तरह अमल किया और निश्चय ही उनके सहयोग के बिना ये कागजात आज तुम्हारी जेब में नहीं होते। फिर वे लाइट बंद करके चली गईं और मैं वहीं गुलाब की झाड़ियों में बैठा रहा। रात काफी सुंदर थी, लेकिन निगरानी करना थका देने वाला काम था। बहुत देर इंतजार करने के बाद सुबह करीब दो बजे मैंने कुंडी के खटकने और ताले में चाबी के घुमाए जाने की आवाज सुनी। कुछ ही पल के बाद नौकरों के कमरे का दरवाजा खुला और मिस्टर जोसेफ हैरिसन चाँद की रोशनी में मुझे नजर आए। उन्होंने कंधे पर काले चोगे जैसी कोई चीज पहन रखी थी ताकि किसी चेतावनी की स्थिति में अपने चेहरे को छिपा सकें। वो चुपचाप दबे पांव दीवार की परछाई के सहारे चल पड़े और जब वो खिड़की पर पहुँचे तो उन्होंने अपना लंबा ब्लेड वाला चाकू निकाल लिया। खिड़की के दरवाजों में बनी दरारों के बीच अपने चाकू को घुसाकर उन्होंने उसके दस्ते को जोर से धकेला और खिड़की खुल गई। जिस जगह मैं बैठा हुआ था वहाँ से कमरे में होने वाली उसकी हरेक हरकत मुझे साफ दिखाई दे रही थी। उसने फायरप्लेस पर रखी दो मोमबत्तियाँ उठाकर जलाईं और उसके बाद कमरे के दरवाजे के पास गलीचे के कोने को ऊपर उठाया। फिर गलीचे के नीचे लगे लकड़ी के वर्गाकार टुकड़े को ऊपर उठाया।
उस गुप्त जगह से उसने कागजों का एक बंडल निकाला और ढक्कन को वापस उसकी जगह पर रखने के बाद गलीचे को फिर से पहले जैसे व्यवस्थित करके और मोमबत्तियों को बुझाकर जैसे ही वो आगे बढ़ा, वो सीधे मेरी गोद में आ गिरा, क्योंकि खिड़की के बाहर खड़े होकर मैं उसका इंतजार कर रहा था। लेकिन वो मेरी उम्मीदों से ज्यादा दुष्ट निकला। वो मेरे ऊपर चाकू लेकर टूट पड़ा। मैंने उसे दो बार पकड़ने की कोशिश की और उसी दौरान मेरी उंगली में हल्का सा घाव हो गया। उसने मेरे ऊपर जानलेवा हमला किया था, लेकिन आखिरकार मैंने उसे काबू में कर लिया। मेरे तर्कों को सुनने के बाद उसने कागजात मेरे हवाले कर दिए। कागज लेने के बाद मैंने उसे छोड़ दिया, लेकिन आज सुबह इस घटना की पूरी जानकारी फोर्ब्स को तार के द्वारा भेज दी। अगर वो उसे पकड़ने के लिए पर्याप्त तेजी से कार्रवाई करेगा तब तो ठीक है, वरना चिड़िया उड़ जाएगी। सरकार के लिए एक तरह से ये अच्छा ही होगा। जहां तक मेरा अनुमान है, लॉर्ड होल्डहर्स्ट और खुद मिस्टर पर्सी फेल्प्स इस मामले को पुलिस की अदालत में ले जाने के लिए तैयार नहीं होंगे। पर्सी बुरी तरह हैरान था। वो धीरे से बुदबुदाया, हे भगवान, क्या आप ये कहना चाहते हैं मिस्टर होम्स कि इन दस हफ्तों के दौरान चुराए गए दस्तावेज मेरे ही कमरे में मेरे पास थे? जी हां, ठीक ऐसा ही था। और चोरी जोसेफ ने की थी? जी हां, मेरा अनुमान है कि जोसेफ जितना दिखाई पड़ता है उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है। आज सुबह उसकी बातें सुनकर मुझे ऐसा लगा कि उसका शेयर बाजार में काफी पैसा डूब चुका है और वो अपनी बिगड़ी किस्मत संवारने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। क्योंकि वो बहुत ही स्वार्थी आदमी है, इसलिए उसने ना तो अपनी बहन की खुशियों की कोई परवाह की और ना ही आपकी इज्जत की। इस केस में जो सबसे बड़ी मुश्किल थी वो ये थी कि इसमें बहुत सारे साक्ष्य थे। जो जरूरी था उसे दबा दिया गया था और जो बेमतलब था उसे सामने रखा गया था। मेरे सामने जितने भी तथ्य रखे गए उनमें से मैंने सिर्फ उन्हीं को उठाया जो मुझे जरूरी लगे और उसके बाद उनके टुकड़ों को जोड़कर मैंने घटनाओं की एक नई कड़ी तैयार की। जोसेफ के ऊपर मुझे तभी संदेह हो गया था जब आपने उस रात उसके साथ घर जाने का इरादा जताया था। इससे ये स्पष्ट हो गया था कि वो विदेश कार्यालय से भली भांति परिचित था। जब मैंने सुना कि कोई आपके सोने के कमरे में आने के लिए बहुत उत्सुक है तो वो कोई और नहीं बल्कि जोसेफ ही था जिसने आपके कमरे में कुछ छिपाया था। आपने एक बार बातचीत के दौरान मुझे बताया था कि जब आप डॉक्टर के साथ अपने कमरे में आए थे तो जोसेफ को वहां से निकाल दिया था। तब मेरा संदेह सच्चाई में बदल गया। उसने इससे पहले भी एक बार कोशिश की थी जब नर्स आपके कमरे में मौजूद नहीं थी। इससे ये प्रतीत होता है कि घुसपैठिया आपके घर के तौर तरीकों से अच्छी तरह परिचित था।
मेरी खोज के अनुसार इस केस के मुख्य तथ्य इस प्रकार हैं। ये जोसेफ हैरिसन आपके ऑफ़िस में चार्ल्स स्ट्रीट वाले रास्ते से दाखिल हुआ और रास्ता पहले से ही मालूम होने के कारण वो सीधे आपके कमरे में पहुँच गया। उसके पहुँचने से थोड़ा पहले ही आप अपने कमरे से बाहर निकले थे। किसी को वहाँ पर न पाकर उसने तुरंत घंटी बजा दी। घंटी बजाने के बाद उसकी नज़र आपकी मेज पर पड़े दस्तावेजों पर गई। उनको देखते ही वो समझ गया कि किस्मत ने एक बहुत ही मूल्यवान सरकारी दस्तावेज़ उसकी झोली में डाल दिया था। उसने उस दस्तावेज़ को फ़ौरन अपनी जेब में डाला और वहाँ से खिसक गया। इस बीच कुछ समय बीत गया। आपको याद होगा कि जब आप चौकीदार के कमरे में अपनी कॉफ़ी के लिए पूछने गए थे, उस समय वो सो रहा था। आपको अपनी कोठरी में देखकर चौकीदार ने आपका ध्यान इस बात की तरफ़ दिलाया था कि जब आप वहाँ हैं तो फिर घंटी किसने बजाई। इतना समय उसके वहाँ से भागने के लिए काफ़ी था। वहाँ से निकलने के बाद वो पहली ट्रेन से वोकिंग गया और अपनी चुराई चीज़ों को परखने के बाद वो आश्वस्त हो गया कि कागज़ वाकई बहुत ही महत्वपूर्ण थे। इसके बाद उसे छिपाने के लिए उसे जो सबसे सुरक्षित जगह नज़र आई, उसने वहाँ पर उनको छिपा दिया। ये सोचकर कि वो मौका देखकर एक दो दिन बाद उनको वहाँ से निकाल लेगा और फिर फ्रांसीसी दूतावास या किसी दूसरी जगह जहाँ उसे इसकी अच्छी कीमत मिलती, वहाँ पर वो उनको बेच देता। इसी बीच अचानक आप लौट आए। वो एक पल की भी देरी किए बिना अपने कमरे से निकल गया। उसके जाने के बाद कमरे में दो लोग हमेशा मौजूद रहे, इसीलिए उसे अपना छिपा हुआ खजाना दोबारा वापस लेने का मौका ही नहीं मिला। ये स्थिति उसके लिए ज़रूर पागल कर देने वाली रही होगी। इसके बाद जब भी उसे मौका मिला तो उसने उसे चुराने की कोशिश की, लेकिन आपकी सतर्कता के कारण वो असफल रहा। मुझे पूरा यकीन था कि जब भी उसे दूसरा मौका मिलेगा तो वो दस्तावेजों को वहाँ से निकालने की कोशिश ज़रूर करेगा। आपके लंदन चले जाने से उसे जैसे मुँह मांगी मुराद मिल गई। मैंने मिस हैरिसन को पूरा दिन कमरे में बैठने के लिए इसीलिए कहा था ताकि उसका ध्यान हमारे ऊपर से हट जाए। उसको ये विश्वास दिलाने के बाद कि उसका रास्ता पूरी तरह से साफ है, मैंने उसकी निगरानी की। मैं पहले से ही जानता था कि कागज संभवतः इसी कमरे में थे, लेकिन पूरे कमरे की तलाशी में अपनी मेहनत और वक्त बर्बाद करने की मेरी कोई इच्छा नहीं थी। इसीलिए मैंने उसे कागजातों को निकालने दिया और खुद छिपकर खड़ा रहा। क्या अब कोई और बात भी बची है जिसे मुझे स्पष्ट करना है? मैंने सवाल किया। जब वो दरवाजे से कमरे में जा सकता था तो फिर उसने पहली बार खिड़की के रास्ते कमरे में घुसने की कोशिश क्यों की? वो इसलिए मेरे दोस्त, क्योंकि दरवाजे तक पहुँचने के लिए उसे सात कमरों को पार करना पड़ता। दूसरी तरफ़ लॉन में जाकर वो सीधे खिड़की पर आसानी से पहुँच गया। और कोई बात? फेल्प्स ने पूछा। क्या आपको ये नहीं लगता कि वो मुझे मारना चाहता था, या फिर चाकू का इस्तेमाल उसने सिर्फ़ एक औज़ार के रूप में किया था? होम्स ने बड़े ही मज़े से कंधे उचकाते हुए जवाब दिया, ऐसा हो भी सकता है। ये बात तो मैं पक्के तौर पर कह सकता हूँ कि जोसेफ हैरिसन एक बड़ा ही सज्जन आदमी है, जिसकी कृपा के बिना मैं आज आपके सामने खड़ा ना होता। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जल्द ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अलविदा।